हेलो दोस्तों, मैं रितु तोमर स्वागत करती हूँ आपका आपके सपने YouTube channel all time classes Saharanpur पर। तो दोस्तों, उम्मीद है कि आप अपने घर पर स्वस्थ होंगे और अपनी तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। तो दोस्तों, उसी तैयारी को चलो आज और आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं कि हम कितनी तैयारी कर पाए हैं। ठीक है दोस्तों तो दोस्तों मैं आज लेकर आई हूँ KVS P R T का जो एग्ज़ाम हुआ था 2018 में, ठीक है। तो 2018 का जो पेपर है उसका मैं सॉल्यूशन लेके आई हूँ। और इसमें है क्या, यानी कि जो टीचिंग मेथड्स, यानी कि जो आपकी पेडागोजी है जो आई थी उस एग्ज़ाम में, उसके मैं सिर्फ 20 क्वेश्चन लेके आई हूँ। तो दोस्तों चलो देखते हैं क्वेश्चन कैसे थे, तो उन्हीं को देख करके फिर हम अपनी तैयारी को और अच्छे से कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलो सबसे पहला क्वेश्चन था दोस्तों कि, और दोस्तों ये 41 जो लिखा है मैंने यहाँ पे, तो इसका मतलब है कि 41 से वो स्टार्ट हुए थे। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा, निम्नलिखित में से कौन शिक्षा के अवसर में समानता की महत्वपूर्ण बाधाएँ हैं। ऑप्शंस दिए गए हैं। ऑप्शंस ए है शिक्षार्थी की आर्थिक स्थिति में अंतर, ऑप्शंस बी है जेंडर असमानता यानी कि लिंग भेद, सर्वजन जनीन विद्यालय प्रणाली, या फिर फोर्थ ऑप्शन है आपका शैक्षिक संस्थानों के मानकों में अंतर। तो दोस्तों आपको पता है कि जो ये KVS यानी कि जो भी ये हमारी गवर्नमेंट जॉब वाले एग्ज़ाम होते हैं वो स्टेटमेंट वाले ज़्यादा क्वेश्चन देते हैं, और यहाँ पर भी जितने भी पैडागोजी के क्वेश्चन CTET के अपेक्षा काफ़ी थोड़े टफ होते हैं, है ना दोस्तों। तो दोस्तों आपको बताना है कि इनमें से कौन शिक्षा के अवसर में जो समानता होती है कि महत्वपूर्ण बाधाएं होती है। तो आपको यहाँ दिए गए हैं कूट, ए ऑप्शंस में है वन और फोर्थ, बी है वन सेकंड एंड थर्ड, और सी है वन टू फोर, या फिर D one two three four, यानी कि सभी। तो दोस्तों आपको पता है कि शिक्षार्थी जो भी यानी कि जो पढ़ते हैं छात्र, उनकी अगर आर्थिक स्थिति में अंतर होगा तो भी वो बाधा बनती है, है ना दोस्तों। और जेंडर असमानता ये भी बाधा ही है, ठीक है दोस्तों। और सर्वजनीन विद्यालय प्रणाली, तो ये कोई बाधा नहीं है शिक्षा में। फोर्थ है शैक्षिक संस्थानों के मानकों में अंतर, यानी कि अगर आप बच्चों में मानकों के स्थान में मतलब अंतर करेंगे तो भी क्या होगा, ये बाधा ही बनेगा, ठीक है। तो हमारा ऑप्शंस क्या है दोस्तों यहाँ पर, तो इसका आंसर है हमारा सी ऑप्शंस। कौन सा दोस्तों, सी ऑप्शंस, ठीक है। तो दोस्तों चलो दूसरा क्वेश्चन देखते हैं कि दूसरा क्वेश्चन कैसा है। तो दूसरा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सामाजिक तथा संवेगात्मक रूप से परिपक्व व्यक्ति का गुण नहीं है, यानी कि सामाजिक तथा संवेगा-, संवेगात्मक रूप से कौन मैच्योर जो व्यक्ति नहीं है, ठीक है। ऑप्शंस है कि वह सामाजिक अपेक्षाओं पर खरा उतरना अपना प्रमुख लक्ष्य बनाता है। ठीक है दोस्तों, बी ऑप्शन है कि वह दुश्चिंतता एवं अंतर अंतर्द्वंद्व से अपेक्षाकृत मुक्त होता है। सी ऑप्शन है वह संवेगात्मक तनाव की स्थिति में संयम बनाए रखने में समर्थ होता है। वह विनोद प्रिय होता है तथा जीवन के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण रखता है। तो दोस्तों दोस्तों आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जो हमारा ए ऑप्शन है, यानी कि वह सामाजिक अपेक्षाओं पर खरा उतरना अपना प्रमुख लक्ष्य बनाता है, यानी कि जो मेच्योर व्यक्ति होता होता है वह समाज की सभी बातों पर ऐसे ही कोई यकीन नहीं कर लेता, ठीक है, उसे पता होता है कि क्या चीज़ सही है क्या चीज़ गलत है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर जो परिपक्व व्यक्ति का गुण नहीं है तो यही है, क्योंकि संवेगात्मक तनाव की स्थिति में अगर संयम बनाता है यानी कि वह पूरे तरीके से क्या है, परिपक्व है, है ना। अगर उसका दृष्टिकोण सकारात्मक है तो भी वह कैसा है, परिपक्व है। तो यानी कि हमारा जो ए ऑप्शन है ये इसका आंसर है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि समस्या समाधान के द्वारा अध्यापन में निम्न में से कौन शिक्षक की भूमिका के रूप में सामने नहीं आता है। ऑप्शंस दिए गए हैं कि समस्या की स्थिति का निर्माण करना, ठीक है, समस्या को समझने, परिभाषित करने तथा कहने में विद्यार्थी की सहायता करना, समस्या के समुचित समाधान प्राप्त करने में विद्यार्थियों की सहायता करना, कक्षा में भय मुक्त वातावरण का निर्माण करना। तो दोस्तों आप जानते हैं कि जो भी मतलब टीचर होते हैं, जो हमारे शिक्षक शिक्षक जो होते हैं, तो बच्चों में क्या करते हैं, उनकी जो प्रॉब्लम्स होती हैं उनको समझते हैं, उन्हें डिफाइन करते हैं, ठीक है, और जितने भी चिल्ड्रंस होते हैं उनकी स्टूडेंट्स की हेल्प करते हैं, है ना। तो थर्ड ऑप्शन क्या है कि वो समस्या में क्या करते हैं, सहायता करते हैं, और कक्षा का जो वातावरण बनाते हैं, सभी जानते हैं कि अब जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई थी तो उसमें भयमुक्त वातावरण बनाया था। तो दोस्तों क्या है कि समस्या की स्थिति का निर्माण करना ये टीचर का काम नहीं है, ठीक है। तो ऑप्शन है हमारा ए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि व्यक्तिगत शिक्षा योजना यानी आईईपी निम्न में से किस विचार पर आधारित नहीं है। ऑप्शंस दिए गए हैं। ऑप्शंस ए है शिक्षार्थी की वर्तमान विशेषताएं, ऑप्शंस बी है प्राप्त किए जाने वाले व्यक्तिगत लक्ष्य, ऑप्शन सी है सहकारी अधिगम कार्यनीति का उपयोग, ऑप्शन डी है कि योग्यता आधारित समूहीकरण के आधार पर विद्यार्थियों का श्रेणीकरण करना। तो दोस्तों आप जानते हैं कि अगर आप भी टीचर बनते हैं तो आप क्या करेंगे, समूहकरण के आधार पर विद्यार्थियों को कभी भी श्रेणीकरण नहीं करना होता। तो ये क्या है हमारा, यही हमारा इसका आंसर है। बाकी अगर जो भी शिक्षार्थी की वर्तमान विशेषताएं होती हैं या फिर उनके जो लक्ष्य होते हैं या फिर सहकारी अधिगम कार्यनीति का जो उपयोग, ये सब हम करते हैं पढ़ाने में, लेकिन क्या नहीं करते, हम बच्चों को श्रेणीकरण नहीं करते। ठीक है दोस्तों, तो ऑप्शन हुआ डी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन बच्चे की भाषा समर्थता के विकास पर विद्यालय का प्रमुख सरोकार नहीं है।
निम्नलिखित में से कौन बच्चे की भाषा समर्थता के विकास पर विद्यालय का प्रमुख सरोकार नहीं है? तो ऑप्शन है उच्चारण तथा साक्षरता संबंधी विषय, शब्द भंडार का परिमाण बढ़ाना, भाषा उपयोग तथा निर्माण की क्षमता, सोचना तथा दूसरों के साथ संवाद करना। तो दोस्तों क्या नहीं है? सोचना तथा दूसरों के साथ संवाद करना, ये जो है हमारा प्रमुख सरोकार नहीं है, ठीक है। वरना आप देखते हैं शब्द भंडार जो जब भी मतलब स्कूल में ये सब सिखाया जाता है, भाषा का उपयोग कैसे करता है, निर्माण की क्षमता सिखाते हैं, उच्चारण तथा साक्षरता संबंधी जो विषय होते हैं वो भी पढ़ाते हैं, लेकिन सोचना तथा दूसरों के साथ संवाद करना ये विद्यालय का प्रमुख सरोकार नहीं है, ठीक है दोस्तों। तो नेक्स्ट, आरंभ के प्रारंभिक वर्षों अर्थात कक्षा फोर्थ तक गणित के अधिगम हेतु किस प्रकार के प्रयास किए जाने की आवश्यकता है? यानी कि अगर आप टीचर हैं तो आप फोर्थ क्लास तक के बच्चों को किस किस तरह के प्रयास करेंगे उन्हें पढ़ाने के लिए? तो अधिगम कठिनाइयों का निदान करना, संवर्धित कार्यक्रम प्रदान करना, पाठ्यक्रम सह क्षमताओं कौशलों का पूरा करना, कक्षा विद्यालय जाने में नियमितता सुनिश्चित करना, है ना दोस्तों। तो क्या करने की आवश्यकता है? आप जानते हैं कि यहाँ पर जो हमारा बी ऑप्शन है कि क्या है बी ऑप्शन कि संवर्धित कार्यक्रम प्रदान करना, है ना दोस्तों। आप जानते हैं दोस्तों एनसीएफ 2005 के अकॉर्डिंग क्या था कि प्राथमिक स्तर पर जो बच्चे होंगे उनके लिए गणित जितना कि ज्ञानात्मक कौशल या फिर अवधारणाएं सीखना, गणित में रुचि और सकारात्मक रुझान बच्चों में क्या करते हैं, आप जानते हैं कि ये तार्किकता यानी कि लॉजिकल थिंकिंग को बढ़ाते हैं, ठीक है दोस्तों। तो इसका आंसर है हमारा कौन सा, बी ऑप्शंस, है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन कंप्यूटर की सहायता से अधिगम की विधि नहीं है? यानी कि कौन सी, कौन सा जो इसमें Teaching Method है वो कंप्यूटर की सहायता से नहीं है, ठीक है। एक है आपका अनुशिक्षण, दूसरा है कवायद तथा अभ्यास सत्र, तीसरा है प्रतिरूपण और डी ऑप्शन है आपका आंकड़ों की व्याख्या करना तथा निष्कर्ष निकालना, है ना दोस्तों। तो दोस्तों कौन सा नहीं है? आप जानते हैं कि अनुशिक्षण भी आप कर सकते हैं, ड्रिल एंड प्रैक्टिस भी आप कर सकते हैं कंप्यूटर से, और आंकड़ों की व्याख्या या फिर निष्कर्ष भी निकाल सकते हैं, लेकिन प्रतिरूपण यानी कि मॉडलिंग ये जो है आप कंप्यूटर की सहायता से नहीं कर सकते, है ना दोस्तों। तो ये क्या है हमारा, यही हमारा यहाँ पर आंसर है, यानी कि ये कंप्यूटर की सहायता वाला Teaching Method नहीं है, ठीक है। तो 48 क्वेश्चन था कि किसी विद्यालय पाठ्यक्रम की सर्वाधिक सटीक परिभाषा है, किसी विद्यालय पाठ्यक्रम की सर्वाधिक सटीक परिभाषा है। ऑप्शन ए है पाठ्यक्रम की पूर्ण सारणी। ऑप्शन बी है विद्यार्थियों के क्रियाकलाप में वृद्धि लाने हेतु प्रयोग की जाने वाली सभी सामग्री। ऑप्शन सी है कि विद्यालय में संगठित अनुभव का पूर्ण सेट, शिक्षार्थियों को दिए जाने वाले ज्ञान का कुल योग। तो क्वेश्चन क्या था दोस्तों कि किसी विद्यालय पाठ्यक्रम की सर्वाधिक सटीक परिभाषा। आप जानते हैं कि तो दोस्तों हमारा आंसर क्या होगा यहाँ पर? तो हमारा आंसर है सी, यानी कि विद्यालय में संगठित अनुभव का पूर्ण सेट। आप जानते हैं मतलब दोस्तों कि जब आप भी कहीं पर भी पढ़ाएँगे तो क्या करोगे, विद्यालय का पूरा जो सिलेबस होगा, ठीक है, उसे कक्षा के अंदर लाएँगे, ठीक है, तो बाकी जो बाहर की भी कक्षा से बाहर की जितनी एक्टिविटी हो आप उसे भी सम्मिलित करते हैं, है ना, और बच्चों के जितने भी अनुभव होते हैं आप उन्हें भी मिलाते, अनुभव को भी एक्सेप्ट करते हैं, यानी कि वो अनुभव उन्हें सीखने में सहायता करते हैं, है ना दोस्तों। तो यहाँ पर जो सर्वाधिक सटीक परिभाषा है कि विद्यालय में संगठित अनुभव का पूर्ण सेट, ये हमारा इसका आंसर है। तो 49 क्वेश्चन है कि बहुस्तरीय स्थिति का सर्वाधिक महत्वपूर्ण विषय है। ऑप्शन ए है विद्यार्थियों से सहयोग की मांग करना, कक्षा में विद्यार्थी संख्या का तीस से अधिक होना, विभिन्न श्रेणी वाले विभिन्न स्तरों के विद्यार्थियों की अधिगम आवश्यकताओं को एक साथ पूरा करना, या फिर समुचित अध्यापन अधिगम सामग्री यानी कि टीएलएम टीचिंग लर्निंग मेथड की व्यवस्था करना। तो बहुस्तरीय स्थिति है, तो बहुस्तरीय स्थिति का मतलब अलग-अलग स्थिति के बच्चे भी होंगे, यानी कि ऑप्शंस है विभिन्न श्रेणी वाले विभिन्न स्तरों के विद्यार्थियों की अधिगम आवश्यकता को एक साथ पूरा करना, ये क्या है, बहुस्तरीय स्थिति का सर्वाधिक महत्वपूर्ण विषय है। तो दोस्तों नंबर फिफ्टी पर क्वेश्चन है कि एक बच्चा अपनी मनपसंद किताब लेता है, वह पराये चित्रों का सुराग के रूप में उपयोग कर इसकी कहानी को फिर से कहता है। वह किस प्रक्रिया या फिर किस चरण या फिर किस अवयव को दर्शाता या फिर दर्शाती है। एक बार फिर सुन लीजिए कि एक बच्चा अपनी मनपसंद किताब लेता है, वह पराये चित्रों का सुराग के रूप में उपयोग कर इसकी कहानी को फिर से कहता है। वह किस प्रक्रिया या फिर किस चरण या फिर किस अवयव को दर्शाता या फिर दर्शाती है। ठीक है दोस्तों, तो इसका आंसर क्या है दोस्तों? तो इसका आंसर है आख्यान। इसका मतलब क्या होता है कि जो भी बच्चा होगा, यानी कि यहाँ पर जो बच्चा है वो क्या कर रहा है, आप जानते हैं कि नैरेटिव प्रक्रिया को दर्शा रहा है। और नैरेटिव प्रक्रिया क्या होती है कि इसमें जो बच्चे सोचते हैं, यानी कि उनकी जो कल्पना है उसका क्या कर लेते हैं, वो समावेशन होता है। और वही बच्चे अपनी कल्पनाशीलता और सर्जनशीलता को क्या करते हैं, शब्दों के माध्यम से प्रदर्शित करते हैं। आप देखते हैं कि छोटे बच्चे मैक्सिमम बोलते हैं, जो भी काम करते हैं तो वो अपना काम बोल बोल करके करते हैं। ठीक है, तो 51 क्वेश्चन है कि कोई शिक्षक बहुत प्रभावी हो सकता है यदि वह अच्छी शिक्षण सहायक सामग्री का उपयोग करे, वह विद्यार्थी की प्रश्न पूछने में सहायता करे, वह विद्यार्थी को प्रवीणता में सहायता करे, उसके विद्यार्थी उच्च अंक प्राप्त करते हो। तो कोई टीचर कब सबसे ज़्यादा प्रभावी हो, प्रभावी होता है दोस्तों, या फिर हो सकता है? तो हमारा ऑप्शंस यहाँ पर कौन सा सही रहेगा? तो दोस्तों ए ऑप्शंस, यानी कि वह अच्छी शिक्षण सहायक सामग्री का उपयोग करे। अगर वो यानी टीचर अगर अच्छी शिक्षण सहायक सहायक सामग्री का उपयोग करता है तो क्या होगा दोस्तों, बच्चों पर इफेक्ट अच्छा पड़ेगा, पॉजिटिव इफेक्ट पड़ेगा और बच्चे बहुत आसानी से सीख सकते हैं। ठीक है, तो हमारा ऑप्शन है यहाँ पर ए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि सामाजिक परिपक्वता के गुण को सर्वाधिक उपयुक्त ढंग से निम्न प्रकार वर्णन किया जा सकता है। फिर सुन लीजिए कि सामाजिक परिपक्वता के गुण को सर्वाधिक उपयुक्त ढंग से निम्न प्रकार वर्णन किया जा सकता है। ऑप्शंस है कि मित्रों को जीतने तथा लोगों को प्रभावित करने की योग्यता, उच्च स्तर का वैयक्तिक समायोजन, उच्च स्तर की सामाजिक समर्थता या फिर व्यक्तिगत आवश्यकताओं तथा प्रयोजनों का सामाजिक आवश्यकताओं एवं उद्देश्यों से उच्च समन्वय। तो दोस्तों सामाजिक परिपक्वता यानी कि जो सोशल मैच्योरिटी जो के जो गुण हैं वो सबसे अधिक कौन सी बात दर्शा रहे हैं कि इसका ऑप्शन हमारा आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि व्यक्तिगत आवश्यकताओं तथा प्रयोजन आवश्यकताओं एवं उद्देश्यों से उच्च समन्वय सामाजिक। इसका मतलब यानी कि अगर सामाजिक रूप से परिपक्व जो कोई व्यक्ति होगा तो स्वयं के हितों के साथ साथ क्या करेगा, वो समाज के हितों का भी ध्यान रखता है। और क्या, यानी कि व्यक्तिगत समायोजन में वो क्या होता है, निपुण होता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नीचे दो सेट दिए गए हैं। सेट वन में पियाजे के मॉडल के संज्ञानात्मक विकास है और सेट सेकंड में यानी कि सेट सेकंड में क्या है, उससे संबंधित विशेषताएं हैं। ठीक है, तो आपको इसका सही कूट का चयन करना है। तो ऑप्शन ए है कि संवेदी प्रेरक, बी पूर्व संक्रियात्मक, यानी कि ये जो पियाजे के स्टेजेस हैं वो है, ठीक है, मूर्त संक्रियात्मक, डी ऑप्शन है औपचारिक संक्रियात्मक। तो ऑप्शन सामने दिए गए हैं कि रिवर्सिबल थिंकिंग, ऑब्जेक्टिव परमानेंस, अहम केंद्रवाद या फिर निगमनात्मक चिंतन यानी कि डिडक्टिव थिंकिंग, पुनरावृत्ति कार्य या फिर गहन आत्मबोध। तो दोस्तों इसका आंसर क्या है? तो आप जानते हैं कि हमारी जो संवेदी प्रेरक यानी कि सेंसरी मोटर जो स्टेज होती है उसमें क्या होता है दोस्तों, आप जानते हैं कि सेंसरी मोटर में ही ऑब्जेक्टिव परमानेंस आ जाता है। आप देखते हैं कि जब बच्चा ज़ीरो से दो साल तक के बीच होता है, ठीक है, तो वो क्या करता है, अपनी जो वस्तु होती है अगर उनसे कोई छीन भी लेता है तो वो उन्हें ढूंढता है, ठीक है, यानी कि वस्तु स्थायित्व संवेदी प्रेरक जो है ए का, यानी कि ए का मिलान हो जाएगा हमारा सेकंड के साथ, यानी कि सेंसरी मोटर में क्या होगा आपका ऑब्जेक्टिव परमानेंस आ जाता है, ठीक है दोस्तों। तो बी है आपका पूर्व संक्रियात्मक यानी कि pre operational. Pre operational stage कब तक होती है आप जानते हैं कि, तो ये कौन सी स्टेज होगी पूर्व संक्रियात्मक में क्या होता है, यानी कि जो अहम केंद्रवाद यानी कि ईगोसेंट्रिज्म इसी एज में आता है, यानी कि जो प्री ऑपरेशनल स्टेज होती है उसमें छोटे बच्चे आप देखें तीन से छः साल तक के जो बच्चे होते हैं वो खुद से ही बातें करते हैं या फिर कोई काम भी करते हैं तो खुद से बोल बोल कर करते हैं, ठीक है। और सी का मिलान किससे हो गया, यानी कि मूर्त संक्रियात्मक, यानी कि आप हिंदी में याद ना रख करके इसे इंग्लिश में अच्छे से याद करें तो ज़्यादा अच्छा है, कंक्रीट ऑपरेशनल। तो इस स्टेज में क्या होता है, तो इस स्टेज में बच्चों को रिवर्सिबल थिंकिंग आ जाती है, यानी कि कोई वस्तु छोटी बड़ी कैसी है, साइज शेप, ये सब इसी एज में आ जाते हैं, यानी कि रिवर्सिबल। सी का मिलान होगा एक के साथ। और डी ऑप्शन है औपचारिक, औपचारिक का मतलब फॉर्मल ऑपरेशनल। तो इसमें क्या होता है कि डिडक्टिव थिंकिंग आ जाती है, ठीक है दोस्तों, यानी कि फोर्थ का फोर्थ के साथ ही मिलन होगा। तो ऑप्शंस कौन सा ठीक बैठता है दोस्तों, तो यहाँ पर आप देखिए ए का मिलान किसके साथ है, बी सेकंड के साथ, ठीक है। और ए ऑप्शंस में भी है, डी ऑप्शंस में, तो ये तो नहीं, दोनों तो नहीं हो सकते, ठीक है। और बी का मिलान किसके साथ है, थर्ड के अहम केंद्र, सी का है फर्स्ट के, तो सी का फर्स्ट किसके साथ है, ए, यानी कि हमारा जो ए ऑप्शन है वही हमारा सही रहेगा, ठीक है। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन विकास में अनुवांशिकता के प्रभाव का सर्वाधिक उपयुक्त वर्णन करता है? ऑप्शंस है अनुवांशिकता यह तय करती है कि हम कहाँ तक जाएंगे, हेरिडिटी यह तय करती है कि हम कहाँ तक जाएंगे। ऑप्शन बी है कि यह इस बात को तय करते हैं कि हम कहीं तक जा सकते हैं, यानी कि कहाँ तक जा सकते हैं। ये जो ऑप्शंस है टाइपिंग में थोड़ी मिस्टेक हुई है, ठीक है। तो सी ऑप्शन है कि यह इस बात का मुख्य निर्धारक है कि हम कहाँ तक जाएंगे, या फिर डी ऑप्शंस कि यह इस बात का मुख्य निर्धारक है कि हम कहाँ तक जा सकते हैं। तो अनुवांशिकता के प्रभाव में सबसे अधिक उपयुक्त कौन सा है? तो आप जानते हैं कि हेरिडिटी जो है हमारी, यह तो नहीं तय कर सकती कि हम कहाँ तक जा सकते हैं, लेकिन यह ज़रूर तय कर सकते हैं कि हम कहाँ तक जाएंगे, यानी कि जो बच्चे होते हैं उनमें अपने माँ बाप के, ठीक है, उन्हीं के तो गुण होते हैं, तो उन उनसे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बच्चे कहाँ तक जा सकते, सॉरी जाएंगे, ठीक है। तो सी ऑप्शन यहाँ पर हमारा ठीक है, यानी कि यह इस बात का मुख्य निर्धारक है कि हम कहाँ तक जाएंगे, ठीक है।
तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित या फिर निम्न में से किसके द्वारा अधिगम अंतराल की पहचान तथा इसका निराकरण किया जाता है? निम्न में से किसके द्वारा अधिगम अंतराल की पहचान तथा इसका निराकरण किया जा सकता है या फिर किया जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन है टीम अध्यापन, बी ऑप्शन है विमर्शपूर्ण अध्यापन, सी है उपचारी अध्यापन या फिर पुनर् अध्यापन। तो इसका आंसर है हमारा उपचारी अध्यापन। तो उपचारी अध्यापन क्या होता है, यानी कि रेमेडियल टीचिंग, है ना दोस्तों। तो आप जानते हैं कि अधिगम अंतराल वाचन यानी कि जो रीडिंग होती है या फिर राइटिंग होती है या फिर प्रोनाउंसिएशन होती है या फिर लैंग्वेज या फिर अर्थमेटिक, इन सब में हो सकता है, ठीक है। तो टीम टीचिंग क्या है, तो इस अध्यापन में क्या है कि कक्षा में छात्रों को शिक्षण जब कोई भी टीचर पढ़ाता है तो दो या दो से अधिक अध्यापकों के साथ मिलाकर उन्हें पढ़ाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट, तो आपने कक्षा पाँच के विद्यार्थी गणित के विद्यार्थियों की परीक्षा आयोजित की। आपने कक्षा पाँच के गणित के विद्यार्थियों की परीक्षा आयोजित की, इसमें अधिकांश विद्यार्थी उत्तीर्ण नहीं हो पाए। आपको दूसरी परीक्षा के लिए प्रश्न पत्र तैयार करना तथा परीक्षा लेनी है, तो आप कौन सी परीक्षा लेना पसंद करेंगे? ऑप्शन ए है संकल्पनात्मक परीक्षण, बी है प्रवीणता परीक्षण, सी है नैदानिक परीक्षण या फिर डी ऑप्शन है रचनात्मक परीक्षण। तो दोस्तों आपका क्या आंसर है ये आप कमेंट जरूर कीजिए। तो यहाँ पर आंसर जो है इसका वो है सी, यानी कि नैदानिक। नैदानिक मतलब डायग्नोस्टिक टेस्ट, ठीक है। तो इस टेस्ट में क्या होता है कि ये वो टेस्ट है जिसमें सुधार, जो भी बच्चे के सुधार होने हैं, यानी कि मैथ में अगर वो फेल हुए हैं तो जो भी सुधार होने तो वो निदान से संबंधित होते हैं, है ना। अब अगर आप किसी डॉक्टर के पास जाएंगे किसी बीमारी को लेकर तो डॉक्टर ही तो सुधार कर सकते हैं। तो इसमें भी ऐसा ही है कि इस टेस्ट में क्या होता है कि छात्रों के जो भी हमारे स्टूडेंट हैं उनकी जो विशेषताएं होती हैं, उनकी जो कमियां हैं, हमें पता चल जाती है, ठीक है दोस्तों। 57 है कि प्रतीकात्मक उद्दीपन के प्रति संवेगी अनुक्रिया निम्न में से किसका परिणाम है? प्रतीकात्मक उद्दीपन के प्रति संवेगी अनुक्रिया निम्न में से किसका परिणाम है? ऑप्शन है आपके पास परिपक्वता, डी सॉरी बी ऑप्शन है अधिगम, सी ऑप्शन है समायोजन या फिर डी वर्धित इंद्रिय बोध। तो प्रतीकात्मक उद्दीपन क्या है दोस्तों कि प्रतीकात्मक उद्दीपन जो है आपकी, ये इसका आंसर रहेगा डी ऑप्शन से, यानी कि इंक्रीज सेंसरी परसेप्शन, ठीक है। आप जानते हैं कि जब आपको भूख लगती है, ठीक है, तो एकदम से क्या होता है कि भोजन को देखते ही आपके मुंह में लार आ जाती है, ठीक है। इसका आभास किससे करते हैं आप? इंद्रिय से ही तो करते हैं, है ना। या फिर वातावरण हो या फिर मतलब जिस भी वातावरण में हम रहेंगे और जो भी हम फील करते हैं तो वो किसके अकॉर्डिंग करते हैं, किससे करते हैं, यानी कि इंद्रिय से, सेंसरी जो हमारी यानी हम सेंस ही करते हैं, ठीक है, उसी से तो पता चलता है। तो यहाँ पर प्रतीकात्मक उद्दीपन के प्रति संवेगी अनुक्रिया है तो इसका मतलब हमारा आंसर क्या है यहाँ पर डी ऑप्शन, यानी कि वर्धित इंद्रिय बोध, यानी कि इंक्रीज सेंसरी परसेप्शन, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि सामान्यकृत विचार तथा विशेषताएं जो एक पुरुष तथा महिला में होनी चाहिए, निम्न में से क्या है? सामान्यकृत विचार तथा विशेषताएं जो एक पुरुष तथा महिला में होनी चाहिए, निम्न में से क्या है? ऑप्शन है आपका जेंडर भूमिका, एक है बी ऑप्शन है आपका जेंडर समानता, सी ऑप्शन है जेंडर असमानता, या फिर डी ऑप्शन है आपका जेंडर रूढ़ धारणा। तो दोस्तों ये सभी क्या है, ये आप जानते हैं कि यहाँ पर विचार और विशेषताएं दी है किसकी, पुरुष और महिला की, यानी कि ये आपकी जेंडर भूमिका है, है ना। स्त्री पुरुष के विचारों के प्रति अगर समानता या फिर एक रूपता की जो भावना होती है उसे तो कहते हैं हम जेंडर संवेदनशीलता। और जेंडर रूढ़ धारणा क्या होती है, ये आप जानते हैं कि जब जो बातें कहावतें, जैसे कि लड़का रो नहीं सकता, लड़की मैथ नहीं कर सकती, या फिर कोई भारी ज़्यादा वजन नहीं उठा सकती, तो ये सभी, या फिर बाइक नहीं चला सकती, तो ये हमारे क्या है कि जेंडर रूढ़िबद्ध धारणाएं हैं, ठीक है। और जेंडर भूमिका क्या है, तो इसका आंसर यहाँ पर हमारा जेंडर भूमिका रहेगी, क्योंकि क्या है कि सामान्य कृत जो विचार हैं, विशेषताएं पुरुष महिला में जेंडर भूमिका को ही डिनोट करते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि किसी विद्यार्थी की अनुचित अनुक्रिया को निपटाने का उत्तम तरीका है। ऑप्शन ए विद्यार्थी को पुनः विषय वस्तु के बारे में विस्तार से समझाना, बी है विद्यार्थी को यह बताना कि उसका उत्तर गलत है, सी ऑप्शन है दूसरे विद्यार्थी से सही उत्तर बताने के लिए कहना, या फिर डी व्याख्या करना तथा उत्तर देने के लिए दूसरा अवसर प्रदान करना, ठीक है। यानी कि अगर कोई बच्चा गलती करता है तो आप क्या करेंगे, आप क्या करेंगे, दोबारा से आप एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है, और एक्सप्लेन करके उसे समझा करके क्या कहेंगे, फिर उसे दोबारा से उत्तर देने के लिए आप क्या करोगे, दूसरा अवसर अवसर प्रदान करेंगे। पेडागोजी का खेल ही है कि जहाँ बच्चों को ज़्यादा अवसर दिए जाते हैं खेलने के या सीखने के, तो वही हमारा मैक्सिमम पॉजिटिव वाला आंसर होता है। अगर क्वेश्चन में नेगेटिव से पूछा है तो फिर आप नेगेटिव की तरफ जाएंगे। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या है दोस्तों, डी ऑप्शन, यानी व्याख्या करना तथा उत्तर देने के लिए दूसरा अवसर प्रदान करना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सूक्ष्म अध्यापन यानी कि माइक्रो टीचिंग एक तकनीक है जिसका उपयोग किया जाता है। ऑप्शंस है कम संख्या वाली कक्षाओं के अध्यापन हेतु, अनुरूपित स्थिति में अध्यापन हेतु, विशिष्ट अध्यापन कौशल में शिक्षक की तैयारी हेतु, कठिन अवधारणाओं के अध्यापन हेतु। दोस्तों इसका आंसर क्या है, सी ऑप्शन, यानी कि विशिष्ट अध्यापन कौशल में शिक्षक की तैयारी हेतु। जब भी कोई टीचर हो, जब भी बीएड वगैरह करते हैं, बीएड जब करते हैं तो क्या होता है, उससे माइक्रो टीचिंग कराई जाती है। और किस लिए, यानी कि जो टीचर बनेगा उसे ही तो माइक्रो टीचिंग कराते हैं, यानी कि छोटे छोटे जो समूहों में उन्हें पढ़ाना होता है, तो वही हमारी माइक्रो टीचिंग कहलाती है है ना। तो क्या है माइक्रो टीचिंग? एक तकनीक है जिसका उपयोग क्या करते हैं कि विशिष्ट अध्यापन कौशल में शिक्षक की तैयारी हेतु क्या है, ना कि बच्चे के हेतु, ठीक है। माइक्रो टीचिंग टीचर के लिए होती है, बच्चों के लिए नहीं होती है, है ना दोस्तों। तो दोस्तों ये थे ट्वेंटी क्वेश्चन Teaching Method के जो दो हज़ार अठारह में आए थे आपके, ठीक है। और भी कराऊंगी मैं, लेकिन वो फिर क्लास ज़्यादा बड़ी हो जाती है, तो इसलिए मैंने पूरे सिक्सटी क्वेश्चन नहीं दिए हैं, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ कि आपको भी अब अंदाज़ा लग ही गया होगा कि कितनी हमें पढ़ाई करनी है और कितनी हमने तैयारी कर ली है। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो आपको पसंद आ रही है, अच्छी लगती है और अगर और देखना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, कमेंट के माध्यम से बताइए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और भी कुछ सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे channel all time classes Saharanpur को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और जितना ज़्यादा हो सकता है शेयर कीजिए, क्योंकि जब भी हम कोई एग्ज़ाम देते हैं तो वो जो इससे पहले यानी कि प्रीवियस ईयर के जो एग्ज़ाम्स होते हैं उनसे रिलेटेड ही होता है, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। अपना ख्याल रखिएगा, अपनों का ख्याल रखिएगा और दोस्तों एग्ज़ाम के लिए ऑल द बेस्ट.